उमीद है आप सब खैरिया से होंगे? आज मैं आपको सीन शीन और स्वाजवाद की छोटी अश्काल लिखना सिखाऊंगी ये सीन की बड़ी शकल है जो लाइन के उपर और नीचे होती है लेकिन जब हम सीन की आदी शकल लिखते हैं तो लाइन के उपर वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा सीन की आदी शकल कहलाता है इस तरह से हम सीन की आदी शकल को लिखते हैं इसी तरह ये सीन की बड़ी शकल है जो लाइन के उपर और नीचे होती है लेकिन जब हम इसकी छोटी शकल लिखते हैं तो उपर वाला हिसा, लाइन के उपर वाला हिसा शीन की आदी शकल कहलाता है और इस तरह से हम शीन की आदी शकल लिखना सीखते हैं या छोटी शकल लिखना सीखते हैं ये स्वाद, स्वाद की बड़ी शकल है, जब हम स्वाद की छोटी शकल को लिखते हैं, तो उपर वाले हिस्से को हम इस्तमाल करते हैं, उपर वाला हिस्सा स्वाद की छोटी शकल कहलाता है, और स्वाद की छोटी शकल को हम इस तरह से लिखते हैं, ये स्वाद की छोटी शकल यह जुआद की बड़ी शकल है और लाइन के उपर वाला हिस्सा जुआद की छोटी शकल कहलाता है और इस तरह से हम जुआद की छोटी शकल लिखते हैं एक बार दुबारा हम सीन शीन स्वाजवाद की लिखाई की मशक करती हैं यह देखें सीन की छोटी शकल और इस तरह से यह शीन की बड़ी शकल स्वाद की छोटी शकल और इसी तरह से हम जुआद की छोटी शकल लिखेंगी आज हमने आपको सीन शीन स्वाजवाद की छोटी अशकाल लिखना सिखाई हैं आप घर पर जादा से जादा लिखने की मशक करें शुक्रिया